Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing well. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारा जो Hall Ticket रिलीज़ हुआ है उसके बारे में। कल ही मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि अपने Hall Ticket को Download कैसे करना है, लेकिन कल सर्वर इतना डाउन था कि ठीक तरीके से एक्सप्लेन नहीं हो पाया। बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी इंपॉर्टेंट जो आपको बतानी रह गई है, उसी के बारे में मैं आज ये वीडियो बना रही हूँ ताकि अब जो एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं उन सभी बच्चों को एक साथ इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि क्या-क्या हमारे गाइडलाइंस रहेंगे, किस तरह से हम अपने एग्ज़ाम्स को देंगे, एग्ज़ाम सेंटर की क्या गाइडलाइंस जारी की गई हैं, Hall Ticket में क्या नए बदलाव किए गए हैं, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगी एंड एक बार फिर से एक्सप्लेन करूंगी कि Hall Ticket को Download कैसे करना है, इसको पीडीएफ में कैसे सेव करना है एंड इसके अलावा कई और चीज़ें जो बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं एग्ज़ाम में जाने से पहले वो भी इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी ताकि आपको जाने से पहले किसी भी कोई चीज़ की कमी ना हो। तो इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। एंड आगे भी काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस अब आने वाले हैं exam related, that's why bell notification को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं हमारे Hall Ticket के बारे में। उससे पहले मैं एक बार आपको यहाँ पे याद दिलाना चाहूँगी कि जिन बच्चों को री-रजिस्ट्रेशन कराना है जुलाई 2022 में, नेक्स्ट ईयर में, उनके लिए भी डेट एक्सटेंड हो गई है, 31 जुलाई तक इसको कर दिया गया है। इसका ऑफिशियल लिंक का पोर्टल आपको अलर्ट्स वाले सेक्शन में मिल जाएगा, वहीं पे यहाँ पे, अ, लिखा हुआ है न्यू करके, यहाँ से मिल जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं Hall Ticket के बारे में। तो Hall Ticket का जो पोर्टल है वो कल ही परसों तक, परसों रात में 10 बजे तक अपडेट कर दिया था, लेकिन कल सर्वर काफ़ी ज़्यादा बिजी था, 1 बजे तक तो कुछ इन्फॉर्मेशन ही नहीं आई एंड उसके बाद सर्विस अनअवेलेबल लिख दिया गया एंड उसके बाद ये लिखा गया कि 1 बजे के बाद शॉर्टली ये सब कुछ अपडेट कर दिया जाएगा एंड ऐसा हुआ भी। अ, एक दोनों में से हम लोग को दो ऑप्शन दिए गए हैं दो सर्वर्स के, दोनों में से एक तो काम कर ही रहा है अब फिलहाल, कल तो बिल्कुल बहुत बुरी स्थिति थी, नाउ इट्स बेटर। तो आपको कैसे Download करना है once again I will explain. तो जैसे आप अलर्ट वाले सेक्शन में आओगे तो यहाँ Hall Ticket for June 2022 term and examination new पे आपको क्लिक करना है, ओके। एंड इसके बाद इस तरह का ओपन होगा एंड यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिए जा रहे हैं, मेन लिंक पे आप कर सकते हो एंड अल्टरनेट सेकेंडरी लिंक इसलिए दिया गया है कि अगर मेन वेबसाइट कभी क्रैश हो जाए तो सेकंड लिंक से आप ट्राई कर सकते हो। ऑल दो सेकंड लिंक से थोड़ा Download करना मुश्किल होता है, ट्राई कि आप फर्स्ट लिंक से ही कर लो, अगर नहीं हो पा रहा है इन दैट केस आप सेकंड लिंक पे जाना। तो जैसे ही आप फर्स्ट लिंक को ओपन करोगे इस तरह का कुछ आपके सामने ओपन हो जाएगा पोर्टल। तो यहाँ पे आप अपना इनरोलमेंट नंबर फिल कर लोगे, 9 या 10 डिजिट्स का जो भी इनरोलमेंट नंबर है, एंड यहाँ पे अपने प्रोग्राम्स को आप सेलेक्ट कर लोगे जो भी आपका प्रोग्राम है।
यहाँ पे जितने भी प्रोग्राम्स का एग्जाम अभी JUNE 2022 के एग्जाम में लिया जाएगा उन सभी एग्जाम्स की डिटेल यहाँ पे प्रोग्राम कोड दिया गया है। अपना enrolment number as well as अपने प्रोग्राम कोड को फिल करके यहाँ पे सबमिट कर देना। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट करोगे इस तरह का एक इंपॉर्टेंट नोट आएगा। इस नोट के बारे में मैं आपको बहुत ही डिटेल में बताने वाली हूँ, because इसको ध्यान में रखे बिना कभी-कभी स्टूडेंट्स सिर्फ Hall Ticket Download कर लेते हैं एंड इसको बिना पढ़े चले जाते हैं। That's why उनको एग्जाम सेंटर पे बहुत प्रॉब्लम आती है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये सब एक्सप्लेन कर दूंगी एंड ये भी बता देती हूँ Hall Ticket कैसे Download करना है। तो यहाँ पे जैसे ही ये इंपॉर्टेंट नोट आएगा इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। फिलहाल Download कैसे करना है ये बता देती हूँ। यहाँ चेक बॉक्स पे आप चेक करोगे एंड यहाँ पे आप सबमिट क्लिक कर दोगे। सबमिट जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका Hall Ticket कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। क्या-क्या नए चेंजेस है यहाँ पे मैं बता देती हूँ। फॉर एग्जाम्पल इस स्टूडेंट का Admit Card या Hall Ticket मैंने ओपन किया है एंड यहाँ पे आपका एनरोलमेंट नंबर लिखा रहेगा, मैच कर लेना। पहले फोटोग्राफ्स नहीं आते थे, अब फोटोग्राफ IGNOU वाले लगाने लगे हैं। पहले वो आप ही को लगाना पड़ता था, बट अब आ, जो है वो खुद ही आ रहे हैं। एंड अगर किसी कारणवश आपका फोटोग्राफ नहीं प्रिंट हुआ है आपके Admit Card में तो आप खुद से भी पेस्ट कर सकते हो, नो इश्यूज, ठीक है। तो आप फोटोग्राफ आ गए हैं। इसके अलावा क्यूआर कोड यहाँ पे दिया गया है। क्यूआर कोड से आप स्कैन करोगे तो आपको अपना enrolment number, control number, exam centre का कोड वगैरह वो सब मिलेगा। एक बार स्कैन करके आप देख सकते हो। तो ये एक नई अपडेट है। पहले क्यूआर कोड वगैरह नहीं आते थे Admit Card में, अब आ गए हैं। एंड यहाँ पे I will ask you कि ये जो एग्जाम सेंटर का जो कोड है बहुत ध्यान से देख लेना कि ये आपके यहाँ जो एग्जाम सेंटर के एड्रेस है उससे मैच हो रहा है कि नहीं। समटाइम्स अलग-अलग दे देते हैं, इन that case आप एक बार मिला लीजिएगा। एंड उसके अलावा यहाँ पे इस स्टूडेंट के शेड्यूल्स दिए गए हैं, एग्जाम कब कब होगा, डेट है, सेशन है, कोर्स का कोड है, टाइमिंग है। ओके, तो ये कोर्स कोड वगैरह है, यहाँ पे टाइमिंग स्लॉट दिया गया है एंड डेट्स है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ सारे सब्जेक्ट्स को लेकर के है। एंड उसके अलावा भी और भी इंस्ट्रक्शंस है। ये सारे इंस्ट्रक्शंस आपकी जो आंसर शीट की जो बुकलेट होती है ना, फर्स्ट, फर्स्ट पेज, उसके लिए यहाँ पे बहुत सारी जानकारी है, तो इसको भी एक बार हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ये देख लेते हैं कि इस इंपॉर्टेंट नोट में हमें क्या कहा गया था। So I will just read out that for you. तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे ये लिखा गया है कि the examiner should carefully write the enrolment number on the answer sheet. In case of ambiguous, deceptive और incorrect enrolment number, result will not be declared. इसका ये मतलब है कि अपने आंसर शीट पे अपनी एनरोलमेंट नंबर को केयरफुली सही सही लिखना है। इन केस गलत एनरोलमेंट नंबर लिखते हो तो रिजल्ट आपका डिक्लेयर नहीं होगा। इतनी सी बात तो आप भी जानते होंगे एंड इस बात का ध्यान भी रखना। आंसर शीट पे अपने 10 या 9 डिजिट का एनरोलमेंट नंबर लिखना है।
अब जो प्रॉब्लम आ रही है, जो न्यू इनरोलमेंट नंबर आते हैं वो 10 डिजिट्स के आते हैं, इससे पहले 9 डिजिट्स के आते थे। तो अगर आपके 10 डिजिट के हैं then it's all okay, 10 box रहेंगे एंड उसमें एक एक करके आपको 10 डिजिट लिख लेना है। लेकिन इन केस आपका 9 ही डिजिट का है तो 9 डिजिट्स आपको लिख लेना है एंड एक जो बॉक्स जो बच जाएगा उसमें ऐसे क्रॉस मार्क आपको बना देना है। यहाँ लिखा है देन एक्स या cross should be marked in the last bracket. Okay, यहाँ तक आप समझ गए। उसके अलावा note that apart from the main answer sheet no supplementary answer sheet should be provided. ये बात बच्चे नहीं जानते हैं एंड वो एनालाइज करके नहीं लिख पाते हैं। लाइक, uh, उनको जितना बुकलेट दिया गया है उतने में ही आपको अपना आंसर कंप्लीट करना है, इस हिसाब से लिखिएगा। वो मोर देन एनफ होता है बच्चों के लिए, लेकिन आपको ये बात ऑलरेडी पता होनी चाहिए ताकि आप उस हिसाब से लिखो, ज़्यादा जगह वेस्ट मत करो, अ, हिसाब से लिखो ताकि आपको उतने में ही कंप्लीट हो जाए, क्योंकि यहाँ पे एक्स्ट्रा शीट्स प्रोवाइड नहीं किए जाएंगे इन एनी केस, क्योंकि IGNOU ने इनिशिएटिव लिया है पेपर वेस्टेज को कम करने के लिए। Please sign on the attendance sheet during the examination the prescribed column in front of your name and enrollment number. In case if it is not signed then, uh, he or she will be treated as absent. तो एग्जाम होते होते आपके पास एक attend-, attendance sheet आएगी, उसमें आपका नाम एंड एनरोलमेंट नंबर लिखा होगा, उसके सामने आपको अपना सिग्नेचर करना है। अ, ध्यान रखिएगा, कभी-कभी ऐसा होता है कि आप एग्जाम दे रहे हैं, आपने अटेंडेंस ही नहीं मार्क की, तो उस केस में आपका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होता है, आपको एब्सेंट मार्क कर दिया जाता है। दैट्स वाई अटेंडेंस शीट जब भी आए तो उस पर अपना साइन ज़रूर करिएगा, उसका ध्यान आप रखिएगा खुद ही। एंड इसके बाद before submitting the answer sheet to the invigilator, the candidate should check that his or her signature and the invigilator signature and the examination centre stamp is affixed on the designated place. Answer sheet का जो फर्स्ट पेज होता है जिसमें आपको अपना नाम, course code, program code etcetera लिखना होता है, वहाँ ऊपर IGNOU का स्टैम्प होना ज़रूरी है एंड वहाँ पे आपके इन्विजिलेटर का साइन भी होना ज़रूरी है। ठीक है, ये दो चीज़ें, स्टैम्प होना चाहिए आपके आंसर शीट में एंड इसके अलावा इन्विजिलेटर का सिग्नेचर आपको ज़रूर कराना है। इन दोनों चीज़ों के बिना आपका आंसर शीट इनवैलिड माना जाएगा। इसके अलावा in the view of prevailing COVID nineteen scenario across the country, some examinees may not get the desired examination centre. The university has tried to accommodate such examinee in nearby examination center mentioned in the hall ticket. Okay, no request, uh, shall be asked to change the examination center. इसका ये मतलब है कि आपने जब अपना एग्जाम फॉर्म भरा होगा तो कोई आपने एग्जाम सेंटर चूज किया होगा। कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते हो सकता है कि एग्जाम सेंटर वो आपको अवेलेबल ना हुआ, तो इन दैट केस IGNOU ने खुद ही अलॉट कर दिया आपको, अ, अदर, अ, एग्जामिनेशन सेंटर। तो एक बार अपने Hall Ticket में ज़रूर चेक करिएगा। सपोज यहाँ पे Hall Ticket में यहाँ पे जैसे कि इन इस स्टूडेंट का एग्जामिनेशन, अ, सेंटर लिखा हुआ है, ओके, यहाँ पे लिखा है Whatever address this is, यहाँ पे IGNOU स्टडी सेंटर में इनका एग्जाम होगा एंड यहाँ पे कोड लिखा है। आई don't know कि इन्होंने एग्जाम फॉर्म में भी सेम चूज़ किया था एंड इनका Admit Card में सेम आया है कि नहीं। आप एक बार चेक कर लोगे कि आपने जो चूज़ किया था एंड आपको जो मिला है वो सेम है कि नहीं। एंड इन केस अगर सेम नहीं भी होता है तो भी IGNOU has told you all कि कोई रिक्वेस्ट इसमें चेंजेस के नहीं मांग सकते आप, because कोविड नाइन्टीन को ध्यान में रखते ही अकोमोडेट किया गया है स्टूडेंट्स को। एंड अब ज़रूरी चीज़ें, क्या चीज़ें एग्जामिनेशन सेंटर कैंपस पे आपको बिल्कुल भी नहीं ले जानी है। मोबाइल फ़ोन नहीं ले जाना है, ब्लूटूथ वायरलेस ईयरफोन डिवाइसेस ये सब कुछ नहीं ले जाने हैं। And digital watch of any kind including digital या smart watch, okay, analogue watch भी आपको नहीं ले जानी है, जो क्लासिक वॉचेज आती हैं वो नहीं ले जानी है। डिजिटल एंड स्मार्ट वॉच तो बिल्कुल भी नहीं ले जानी है। इसके अलावा bag, hand bag, paper, notes, books, calculator ये सब भी नहीं ले जाने। कैलकुलेटर इन केस आपके सब्जेक्ट ने डिमांड की है तब तक आप नहीं, अ, ले जा सकते हो कैलकुलेटर या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वहाँ पे प्रोहिबिटेड है। कार की चाबियाँ वगैरह वहाँ आप जाकर के रिक्वेस्ट करोगे फिर कि ये सब चीज़ें रखनी है, then आप ही को दिक्कत होगी, वो अलाउ नहीं करेंगे, यहाँ साफ साफ लिख दिया है। एक बार इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। Mobile phone, Bluetooth device and hand bag, paper bag, सब लोग पूछते हैं बैग ले जाना है कि नहीं, ये वो, यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि कुछ भी नहीं लाना है except your writing materials. And, uh, काफ़ी बच्चे ये पूछते हैं कि हम लोग, अ, वाइटनर का यूज़ कर सकते हैं कि नहीं, तो देखिए इसी सेक्शन में ये लिखा है correction marker slash white fluid any other suspicious item या मटेरियल एक्सेट्रा इज नॉट अलाउड। यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि करेक्शन मार्कर या वाइट फ्लूइड अलाउड नहीं है, इसका मतलब आप वाइटनर भी नहीं ले जा सकते। एंड यहाँ पे साफ साफ ये लिखा गया कि no arrangement at the examination centre for keeping aforesaid items, ठीक है, यहाँ साफ साफ लिख दिया है कि बाद में वहाँ पे जाके सेंटर पे आप बोलोगे कि हमारे लिए स्पेशल अरेंजमेंट कर दो, हमें फ़ोन रखने हैं, हमें बैग रखने हैं, then they will not entertain you at all. And अगर कोई भी सामान खो जाता है तो सेंटर की जिम्मेदारी नहीं होगी, they will not be held responsible for any of that. And candidates are therefore advised not to bring any of the prohibited substance, ठीक है, ये सब कुछ अगर आप लाते हैं देन आपकी खुद की जिम्मेदारी होगी। एंड अगर जिन चीज़ों का, जिन मटेरियल का उन्होंने मना किया है वो फिर भी आप एग्जाम सेंटर के अंदर लेके घुसते हो, then that will be registered under the unfair means या police, uh, uh, whatever you can say, that will be considered as unfair because they have already told you in the instructions कि ये चीज़ें नहीं लानी है, ठीक है। यहाँ पे वो आपसे चेक बॉक्स में चेक भी इसी चीज़ पे कराना है कि मोबाइल फ़ोन, किसी भी तरह की घड़ी, स्मार्ट वॉच या digital watch, watch, bag, hand bag, water bottle, paper, notes etcetera, calculator, electronic gadget, whitener वगैरह कुछ भी नहीं लाना। Only your pen, pencils, scales, geometry box etcetera. And उसमें भी कुछ नहीं होना चाहिए लाइक वॉच और magnifying glass and this that, सिर्फ और सिर्फ आपका राइटिंग मटेरियल होना चाहिए। एंड पेपर्स भी आपको खुद नहीं लेके आने हैं, they will give you a booklet, उसके अलावा आपको कुछ भी नहीं लाना है। Okay, so I hope that was clear.
आप सभी चीज़ें समझ गए होंगे। अब आपके Hall Ticket के नीचे भी कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, let's see कि वो सेम है या वो अलग है। हाँ, I think it's same, मैंने जो आपको बताया है वही है। अ, यहाँ पे भी रिपीटेड है, यहाँ पे भी आप ठीक से देख लीजिएगा। कैलकुलेटर के बारे में बहुत बच्चे पूछ रहे थे, तो कैलकुलेटर, अ, वही बच्चे लाएंगे जिनको लाइक कॉमर्स में, अ, मांगा जाता है कि कैलकुलेटर का यूज़ है, वो खुद बोलते हैं, उन्हीं को लाना है। उसके अलावा examinees are also required to adhere the corona protocol. If they are asking you to do social maintaining, uh, and, uh, uh, take proper hygiene, then ensure all of that. Okay, medium of examination, examinees को जो आंसर शीट की जो फ्रंट पेज होगी उसमें अपना मीडियम ज़रूर लिखना है। Like medium is the language in which you will answer your question. अगर आप हिंदी में लिख रहे हो, जैसे कि आपका हिंदी का ही पेपर है, तो हिंदी तो किसी और लैंग्वेज में आप लिख नहीं सकते हो, तो आपका मीडियम रहेगा हिंदी। अगर आप इंग्लिश में लिख रहे हो तो आपका मीडियम रहेगा इंग्लिश। और अगर किसी लोकल लैंग्वेज का आप पेपर दे रहे हो then आप वो लोकल लैंग्वेज लिखोगे। Okay, answer written in any other regional language in which program is not offered. अगर आप जैसे मान लीजिए आपका इंग्लिश है आप उसको लाइक रीजनल लैंग्वेज में लिख देते हो, आप मराठी में, उर्दू वगैरह में लिख देते हो, then that will not be considered. उसको तुरंत ही इनवैलिड मान लिया जाएगा, because वो जिस मीडियम में आपका प्रोग्राम चलता है, जिस मीडियम में आपको पढ़ाया गया है एंड आपके क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उसी मीडियम में आप जवाब दोगे। I hope that's clear. And यहाँ पे ओ एम आर शीट पे होने वाले ऑब्जेक्टिव टाइप्स जो एग्जाम्स है उसके भी कोर्स कोड यहाँ पे दिए गए हैं। आप चेक कर लेना कि आपका सब्जेक्टिव एग्जाम है या ऑप्शनल आपका ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम है। इसके अलावा स्टूडेंट अपीयरिंग फॉर प्रैक्टिकल या lab courses other than B L I S are advise to contact the regional centre for venue and schedule of exams. Practical and lab courses के लिए आप अपने रीजनल सेंटर पे, अ, कंसल्ट करोगे कि आपका कहाँ पे सेंटर है। Okay, and entry into the examination hall shall be closed after 15 minutes of the distribution of question paper. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे बिल्कुल नहीं समझते हैं, वो एक एक घंटा लेट जाते हैं, आधा घंटा लेट जाते हैं, thinking that they will be allowed. तो एग्जामिनेशन हॉल में क्वेश्चन पेपर बांटने के 15 मिनट बाद तक ही आप अलाउड हो, उसके बाद they will not allow you to enter the examination room. The centre superintendent may condone the delay up to 30 minutes on account of a bonafide reason. 30 minute तक अगर आपकी बहुत बड़ी कोई इमरजेंसी हो then they will allow you, and उसके आगे तो कोई चांस ही नहीं है। No student will be allowed to leave the examination hall और take away the question paper before the expiry of 1 hour. एक घंटे से पहले आप किसी भी हालत में एग्जामिनेशन सेंटर से बाहर नहीं आ सकते हो। अगर आपने पेपर एक घंटे में भी कंप्लीट कर लिया हो, which is not possible, still एक घंटे से पहले आप एग्जामिनेशन सेंटर छोड़ नहीं सकते हो। तो इसी के अकॉर्डिंग आप अपने अरेंजमेंट्स करोगे वहाँ जाने के एंड वहाँ से वापस आने के। And the hall ticket is valid if the validity of program is not over, including the readmission period is applicable. <clears throat> मान लीजिए कि अगर आपके, अम, एग्जाम में, अम, रीएडमिशन की ज़रूरत थी, मान लीजिए आप सेकेंड ईयर का ही एग्जाम देने जा रहे हो और आपने सेकेंड ईयर में री रजिस्ट्रेशन ही नहीं कराया, in that case they will, uh, not consider your hall ticket valid. And आपकी वैलिडिटी के अंदर ही अंदर आप एग्जाम दे रहे हो, then only your hall ticket will be considered as valid. Okay, उसके अलावा course filled in course coded और opted and registered registered course होना चाहिए आपका IGNOU का। Not applicable for revaluation, revaluation के लिए आपका Hall Ticket वैलिड नहीं है। If applied for revaluation in the filled courses result immediate, ये सब तो ऑनलाइन ही होता है, आप जानते हैं, ये सब के लिए Hall Ticket निकालते नहीं हैं। And please check your name spelling including surname, if not correct immediately report to S R D. Student division में इमीडिएटली रिपोर्ट कर दीजिए अगर आपके Hall Ticket में कोई भी मिस्टेक है तो, ओके, बिकॉज वहाँ पे मिसमैच होने के कारण आपको एग्जाम देने से रोका जा सकता है, तो ये आपकी जिम्मेदारी, आप सब कुछ डबल चेक करें। Not covered under exemption scheme, exemption वगैरह Hall Ticket के लिए नहीं मिलता है। No examiner is allowed to take over answer sheet out of the examination centre, ठीक है, एग्जाम आंसर शीट को एग्जाम सेंटर के बाहर लेकर के नहीं आना, ये सब अनफेयर मीन्स है। आई थिंक आप सभी लोग ये सब चीज़ें जानते हो, you all are not kids, you all are grown ups, आप ग्रेजुएट हो, मास्टर्स में हो, पीजी कर रहे हो, यूजी कर रहे हो, आपको ये सारी चीज़ें पता होती हैं। Impersonation will be reported to the police, चोरी चकारी नहीं करनी है, of course cheating is not allowed. Students are advised to preserve a copy of their hall ticket, admit card in good condition for future reference. अपने hall ticket and admit card को गुड कंडीशन में रखिएगा। एंड आपको साथ ही साथ मैंने बताया था कि एग्जाम पे सेंटर जब जाओगे तो सिर्फ Hall Ticket नहीं, आप अपने यूनिवर्सिटी आईडी कार्ड को भी लेकर के जाओगे, ओके, ये दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। ये सब चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी बता दी थी। चलिए अब ये सब कुछ हो गया, आपको आपका Hall Ticket भी मिल गया, आपने इंस्ट्रक्शंस भी केयरफुली पढ़ लिया। अब अगर आप चाहते हो इसको प्रिंट आउट निकलवाना and you don't have a printer at home, then आप जानते ही हो, you will basically click on print and they will ask you to save a PDF of this, and PDF को सेव करके you can ask any cafe और any other person to just take a print out of this. Okay, so be sure and all the best for your examinations, and हर चीज़ को डबल चेक करिएगा एंड अपने एग्जाम्स को बहुत काम तरीके से लिखिएगा, ओके।